Tips Theatre चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बालों का सफ़ेद होना, बालों का पकना बिल्कुल साधारण सी बात होती है। एक उम्र में अगर हमारे बाल सफ़ेद होते हैं तो ये बहुत ही नेचुरल चीज़ है दोस्तों, परंतु आजकल तो कम उम्र में भी सफ़ेद बालों की समस्या देखी जा रही है। कुछ तो जेनेटिक कारण है, कुछ तो हमारा खान पान है, कुछ है पॉल्यूशन दोस्तों, और कुछ तो है सन की यूवी रेस। तो बालों का सफ़ेद होना आजकल की सबसे बड़ी समस्या है। सफ़ेद बालों को हम किस तरह से काला करें, इसके लिए हम लोग बहुत सारे केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल करते हैं। यदि हमारे कुछ बाल सफ़ेद होते हैं और हम डर जाते हैं कि अरे हमारे बाल तो सफ़ेद हो गए, अब हम केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल करते हैं, परंतु दोस्तों इससे आपके सारे बाल सफ़ेद हो जाते हैं, बल्कि बालों की जड़ भी कमज़ोर होने लगती है, हेयर फॉल भी होने लगता है। तो इसके लिए हम मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं। बालों को काला करने के लिए ज़्यादातर मेहंदी का ही इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। आज मैं आपको मेहंदी का इस्तेमाल किस तरह से करें ताकि जो आपके बाल हैं जो सफ़ेद हो रहे हैं वे काले होना स्टार्ट हों और मेहंदी का आपको भरपूर फ़ायदा मिल सके। सबसे पहले मेहंदी को जब भी आप भिगाएं, लोहे के बर्तन का इस्तेमाल करें। लोहे के बर्तन का इस्तेमाल करने से लोहे के कुछ तत्व मेहंदी में आ जाते हैं, बालों में अच्छा काला रंग आता है। कभी भी नींबू ना डालें दोस्तों। हम सोचें अरे वाह लेमन जूस, नींबू क्या करता है, एक नेचुरल ब्लीच होता है दोस्तों, बल्कि हमारे बालों को ब्लीच कर देता है। इसलिए आप मेहंदी के साथ लेमन का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। कई लोग सोचते हैं कि अरे लेमन डालेंगे तो कलर अच्छा आएगा, बिल्कुल नहीं, मेहंदी के साथ नहीं करना है, बाकी किसी भी रेमेडी में आप कर सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पर हम कलर वाली बात कर रहे हैं कि कैसे हम सफ़ेद बालों को बिल्कुल काला बनाएं और काला रंग भी हमारा अच्छा चटक आए। कभी भी मेहंदी को सादे पानी से बिल्कुल भी डिसॉल्व ना करें। मेहंदी को घोलने के लिए आपको यहाँ लेना है चाय पत्ती का पानी, कॉफ़ी का पानी या बीट रूट का पानी, ताकि कलर भी अच्छा आए और बालों को अच्छा पोषक तत्व भी मिले। कॉफ़ी, चाय पत्ती दोनों ही हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाती है, हेयर फॉल को रोकती है, बालों को सिल्की, शाइनी और स्मूथ बनाने का काम करती है कॉफ़ी का पाउडर या फिर चाय पत्ती का पानी। तो यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ ली है। कॉफ़ी इसलिए डाला है दोस्तों, कॉफ़ी डालने से कलर और भी बहुत बढ़िया आता है। कई लोगों को मेहंदी का कलर पसंद नहीं होता है, लाल सा रंग, इसलिए यहाँ पर कॉफ़ी ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छा कलर आएगा। जो कि आप लोग ब्यूटी पार्लर में कलर करवाते हैं ना बाल में केमिकल वाला, उससे सौ गुना ज़्यादा अच्छा कलर आएगा। तो मेहंदी को घोलने के लिए आपको यहाँ पर इन तीनों में से किसी एक चीज़ का इस्तेमाल करना है। आप बीट रूट है तो बहुत अच्छा है, बीट रूट चुकंदर तो बहुत पोषक तत्व होता है। खूब अच्छी तरह से चाय और कॉफ़ी के पानी को बॉईल कर लेना है, छान कर आपको मेहंदी में मिलाना है। दोस्तों जब भी इसे छाने दोस्तों एकदम ठंडा ठंडा ना मिलाएं, हल्का सा गुनगुना मेहंदी पर मिलाएंगे तो मेहंदी घुलती अच्छी है, मेहंदी में लम्स नहीं आते, मेहंदी में छोटी छोटी गठाने नहीं आती हैं। तो यहाँ पर पानी जो है चाय पत्ती और कॉफ़ी का हल्का सा गर्म है, इसे इसी से ही मैं मेहंदी को घोलूंगी।
क्योंकि हम सब पहला सहारा मेहंदी का ही लेते हैं दोस्तों। बेस्ट रिजल्ट का तरीका बता रही हूँ आज आपको, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये सारे टिप्स आपके बहुत काम आने वाली है, आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो लोहे की कढ़ाई लेना है सबसे पहले टिप्स, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आयरन बालों को मिले। बालों को, हेयर फॉलिकल को जितने अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे दोस्तों, बालों की जड़ें मजबूत होंगी। कॉफ़ी चाय सिर्फ हमारे पीने के लिए नहीं दोस्तों, एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है टी लीव्स और कॉफ़ी का पाउडर। तो धीरे धीरे करके ही आपको ये हल्का गुनगुना चाय पत्ती का पानी और कॉफ़ी का पानी जो तैयार किया है इसमें डालते जाना है। हल्के हाथों से इसे दबाते भी जाएं ताकि लम्स ना आने पाए। आप अगर ठंडे पानी से घोलेंगे ना तो कई बार मेहंदी में टुकड़े आने लगते हैं। यदि मेहंदी बहुत पुरानी है तो छान कर इस्तेमाल करें। छानने से मेहंदी की जो गठाने हैं, छोटे-छोटे गोले बन जाते हैं, वह टूट जाएंगे और आपको लगाने में आसानी होगी, कहीं भी इसके टुकड़े नहीं फंसेंगे बालों में। तो आप सप्ताह में एक बार नहीं लगाते हैं तो कम से कम पंद्रह दिन में एक बार आप इसे ज़रूर लगाएं। कोशिश करें जब तक हो सके बाज़ार वाले डाई का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें दोस्तों, खूब सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं। नेचुरल रेमेडी जो होती है ना दोस्तों, हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं और रिजल्ट भी आपको इसका अच्छा मिलेगा। एक तो मेहंदी, ये ना सोचे मेहंदी सिर्फ कलर का काम करती है, अरे ये तो डाई है मेहंदी। मेहंदी हमारे बालों को नरिश करती है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाती है, हमारे बालों को पोषक तत्व भी देती है मेहंदी। नेचुरल कंडीशनर का काम करती है मेहंदी। कभी भी तेल ना डालें दोस्तों। क्या होता है तेल डालने से, हम सोचते हैं कभी भी तेल लगे हुए बालों पर मेहंदी ना लगाएं, मेहंदी में कोई भी तेल भी ना डालें। तेल लगाने से हमारे बालों के ऊपर एक परत सी जम जाती है ऑयल की, और मेहंदी का कलर चढ़ने नहीं पाता है हमारे बालों में। इस बात का बहुत अच्छा ध्यान रखें। कोई एग मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। आपको चाहिए तो एग का हेयर मास्क आप अलग से लगाएं, मेहंदी में अंडा ना डालें। आपको इतना मेहंदी का फ़ायदा, कलर का फ़ायदा नहीं मिलेगा दोस्तों। आप एग को बाद में लगा सकते हैं। मेहंदी के बाद जब भी आप लगाते हैं दोस्तों, हेयर वॉश करते हैं ना, कभी भी शैम्पू का इस्तेमाल ना करें। खूब पानी से धोएं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी से धोएं ताकि बालों में लगी ना रहे। शैम्पू आप नेक्स्ट डे करें। जिस दिन भी मेहंदी लगाते हैं रात के समय आप तेल ज़रूर लगाएं अपने बालों पर। जब हेयर वॉश कर लें, बाल सूख जाएं तो तेल ज़रूर लगाएं। मेहंदी को घोलने के बाद उसे कम से कम पाँच छः घंटे ज़रूर रखें। ओवरनाइट रखेंगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। जब हम मेहंदी को लोहे के बर्तन में छोड़ते हैं तो मेहंदी हमारी ऑक्सीडाइज्ड हो जाती है, कलर अच्छा गहरा आता है। और इस तरह से रात भर रखी हुई मेहंदी को लगाने से जो कलर आएगा वो अच्छा काला रंग आएगा, चटक काला रंग भी आएगा। उसके साथ ही साथ दोस्तों मेहंदी का रंग जल्दी छूटेगा नहीं। नहीं तो कई बार हम लोग लगाते हैं, जब दो चार दिन बाद हम शैम्पू करते हैं तो हमारे मेहंदी का कलर निकल जाता है। तो कलर पक्का आएगा। तेल लगे हुए बाल पर मेहंदी ना लगाएं, क्योंकि जो तेल की लेयर बालों पर लग जाएगी वो मेहंदी के रंग को चढ़ने से रोकेगी, चढ़ने नहीं देगी या कम रंग चढ़ेगा। तो मैंने भी इस मेहंदी को कम से कम छः घंटे रखा था, सुबह किया था, अब तो हो गए पाँच छः घंटे, आप चाहें तो रात भर रखेंगे। अब आप देख सकते हैं ये हरे रंग की मेहंदी थी जो कि बिल्कुल गहरे रंग की मेहंदी हो गई। कोशिश करें शाम के समय मेहंदी कभी ना लगाएं, मेहंदी बहुत ठंडी होती है और अब तो वो ठंड का मौसम आ ही गया है दोस्तों, तो हमारा सिर और ठंडा हो जाएगा, सर्दी खांसी हो सकती है, इस बात का ध्यान रखें। हेल्थ का ध्यान रखते हुए ही मेहंदी लगाना है। दिन के समय लगाएं, दोपहर के समय लगाएं, ताकि आप इसे लगाकर 45 मिनट एक घंटा जरूर रखें। एक घंटा तो कैसे भी इसे जरूर रखें दोस्तों, ताकि इसका पूरा का पूरा फायदा मिल सके। पूरे स्कैल्प पर लगाएं, बालों की लंबाई पर लगाएं, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हेयर मास्क लगाने के बाद दोस्तों कभी भी अपने बालों को खुला ना छोड़ें। आप सोचें एक घंटे के लिए हम कोई भी काम करते रहते हैं, ऐसे सूखने ना दें। हेयर मास्क लगाने के बाद आप किसी भी शॉवर कैप से अपने बालों को कवर ज़रूर करें, या आप चाहें तो कोई वेजिटेबल पॉलीथीन होगा उससे अपने बालों को कवर ज़रूर करें, हमारे बाल सूखने ना पाएँ। यदि हमारा हेयर मास्क बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, तो इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको अपने बालों में नमी बनाकर रखना है, मॉइस्चर बनाकर रखना है। तो इस तरह से बालों की लंबाई पर लगाएं और एक घंटे के लिए कोई शॉवर कैप या वेजिटेबल पॉलीथीन आप पहन लें, घर का काम करते रहें। साफ पानी से हेयर वॉश करें, कोशिश करें शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, नेक्स्ट डे करें, ताकि हमारा कलर पक्का हो जाए। जितना अच्छा मेहंदी चढ़ती है ना दोस्तों, बोलते हैं वैसा ही रंग चढ़ता जाता है मेहंदी का। तो ये बहुत ही अच्छी टिप्स मैंने आपके साथ दी है दोस्तों, अपने बालों को सफ़ेद बालों से बचने के लिए हम किस तरह से मेहंदी का इस्तेमाल करें और इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, जो तरीका मैंने आपको बताया है। तो कोशिश करें जो होम रेमेडी होती है आप उन्हें ही ट्राई करें, इनका कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बल्कि रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। एक घंटे के बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन कैसी लग रही है, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा। बस शॉवर कैप पहन लें और एक घंटे के बाद आप साफ पानी से हेयर वॉश कर सकते हैं।